तो आज मैं आपके लिए सूजी के चार नए तरह के ऐसे नाश्ते लेके आई हूँ कि आप इनमें से जो भी नाश्ता ट्राई करेंगे, आपके घर में सभी उंगलियाँ चाटते रह जाएँगे, इतने ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। बहुत ही कम चीज़ों से, बहुत ही कम मेहनत में ये नाश्ते बन के तैयार हो जाते हैं। तो आपको जो भी नाश्ता इसमें से पसंद आए, वो नाश्ता आप ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको मेरा वीडियो कैसे लगा है। अब हम सबसे पहले बनाएँगे यहाँ पर ये सूजी का पकौड़ा जो बहुत टेस्टी बनता है। तो उसके लिए हम लेंगे यहाँ पर ये एक कच्चा आलू। आलू को मैंने छिलका निकाल के इस तरह से धो लिया है। अब हम क्या करेंगे, हम लेंगे यहाँ पर एक ग्रेटर। इसमें मैं यहाँ पर थोड़ा सा बड़े होल वाला ग्रेटर यूज कर रही हूँ क्योंकि जो पकौड़ों में थोड़े से आलू के लच्छे दिखती है ना तो ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। जो भी ग्रेटर है उससे ग्रेट कर लीजिएगा। अब इसमें डालेंगे एक पतला लंबा कटा हुआ है एक प्याज, एक से दो हरी मिर्च जिसको मैंने बारीक काटा है, एक अदरक का टुकड़ा जिस तरह जिसको मैंने ग्रेट कर लिया है, थोड़ी सी फ्रेश धनिया की पत्तियाँ डाल देंगे, वन फोर्थ चम्मच हल्दी का पाउडर, एक तिहाई चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, एक तिहाई चम्मच डालेंगे गरम मसाला, कम ही डालना है ज़्यादा नहीं डालेंगे, आधा चम्मच नमक डालेंगे, नमक आप टेस्टी टेस्टी अकॉर्डिंग डालिएगा, एक तिहाई चम्मच डाल देंगे हम जीरा। बहुत ही कम चीज़ें लगती हैं, सिंपल सी चीज़ों से ही बन के तैयार हो जाते हैं। अब हमने सारी चीज़ों को मिक्स करके थोड़ा सा इसमें डाल देना है सूजी। आधी कटोरी के करीब सूजी ले ली है तो इसमें से तीन से चार चम्मच मैंने सूजी डाल दी है क्योंकि आलू ने इसमें काफ़ी मॉइस्चर छोड़ दिया है तो इसमें इतनी सूजी डालेंगे कि ये पानी अच्छे से अब्जॉर्ब कर लेगी। तो हमें इसमें पानी आलू में से निकाला नहीं है, ना ही हम इसमें एक्स्ट्रा पानी यूज़ करेंगे। जितना आलू में पानी है उतना ही से ही हम पकौड़े बना लेंगे। तो ये देखिए इस तरह सूजी डाल दी और इस तरह से जब हम इसको बाइंड कर रहे हैं तो ये काफ़ी इस तरह से बाइंड भी हो रहा है। अब हम क्या करेंगे, हम इसमें एक तड़का लगाएंगे। तो मैंने यहाँ पर ले लिया है आधा चम्मच ऑयल और इसमें डालेंगे हम आधा चम्मच राई। राई से बहुत अच्छा टेस्ट आएगा इसमें, अच्छे से तड़का के इसको हम डाल देते हैं। अगर आप इस तरह से तड़का नहीं बनाना चाहते हैं तो आप इसमें एक चम्मच सिंपल ऑयल डाल दीजिएगा, तब भी आपके पकौड़े बहुत टेस्टी बनेंगे। इस तड़के से हमारे पकौड़े टेस्ट बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे। तो आप इस तरह ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अभी हम इसको कवर करके रख देंगे चार से पाँच मिनट के लिए। तो चार से पाँच मिनट हो चुके हैं और सूजी काफ़ी अच्छे से फूल गई है, ना ज़्यादा बैटर थिक है ना ही पतला है, बिल्कुल इसी तरह का पका बनाना है जिस तरह से हम नॉर्मल पकौड़े बनाते हैं। अब हम क्या करेंगे, चलते हैं हम गैस की तरफ। यहाँ पर पहले से ही मैंने ऑयल को गर्म करने की रख दिया है, ऑयल अच्छे से गर्म है। तो अब हम इसमें से थोड़ा थोड़ा सा पोर्शन लेके हाथों की हेल्प से हम यहाँ पर इस तरह से पकौड़ों का डाल देंगे। आप चम्मच की हेल्प से भी डाल सकते हैं और इनको हम अलटते पलटते हुए एकदम बढ़िया क्रिस्पी होने तक सेक लेंगे। जैसे ही ऑयल एकदम अच्छे से गर्म हो जाएगा उसके बाद गैस का फ्लेम हम मीडियम कर देंगे और इस तरह से धीमी धीमी आंच पे इनको क्रिस्पी होने तक सेक लेंगे। तो ये हमारे बहुत ही टेस्टी क्रिस्पी पकौड़े बन गए हैं। तो फ्रेंड्स, ये recipe आपको कैसी लगी है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना।
अब हम बनाएंगे यहाँ पर ये नए तरह का नाश्ता। ये सूजी की कचौड़ी बोल सकते हैं या सूजी आलू का नाश्ता बोल सकते हैं। तो उसके लिए पैन में हम सबसे पहले डालेंगे एक चम्मच ऑयल। ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है तो हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच राई और एक तिहाई चम्मच जीरा और थोड़े से करी के पत्ते डाल दिए हैं। करी लीव्स अगर आपके पास हैं तो डाल लीजिएगा, नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं, बट इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। अच्छे से सारी चीज़ों को फ्राई कर लिया है। अब मैंने यहाँ पर डाल दिया एक बारीक कटा हुआ प्याज, एक हरी मिर्च, इनको भी अच्छे से हम फ्राई कर लेते हैं। प्याज को बस हल्का सा सौटे करना है, ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करेंगे, यानी कि सब्जी के जैसा नहीं पकाना है, बस हल्का सा सौटे कर लेंगे। तो इस तरह से दो से तीन मिनट के लिए चलाते हुए मैंने यहाँ पर हाँ इसको हल्का सा सौटे कर लिया है। तो साथ ही साथ इसमें थोड़ा सा अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल रही हूँ, इनको भी मिला देंगे, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा इसमें। तो प्याज, अदरक, लहसुन यहाँ पर सारी चीज़ें अच्छे से पक चुकी हैं थोड़ा सा। अब हम क्या करेंगे, मैंने यहाँ पर ले लिए हैं थोड़े से फ्रोज़न मटर। आप फ्रेश मटर भी डाल सकते हैं, बट कभी-कभी सीज़न में कभी फ्रेश मटर मिलती हैं, कभी नहीं मिलती हैं, लेकिन फ्रोज़न मटर हर सीज़न में आपको मिल जाएंगी। तो मैंने फ्रोज़न मटर का यूज़ किया है। अब हम डाल देंगे यहाँ पर दो से तीन आलू, जिनको मैंने बॉईल करके इस तरह से मैश कर लिया है। और आलूओं को भी अच्छे से हम इस तरह से सारी चीज़ों के साथ मिक्स कर देते हैं, जिससे कि आलू भी हल्के से टेस्ट आ जाएगा। इस तरह से मिक्स करके फ्राई कर लेंगे थोड़ा सा आलूओं को। अब डालेंगे इसमें मसाले, तो एक तिहाई चम्मच हल्दी का पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर, एक चम्मच डालेंगे नमक, आधा चम्मच डालेंगे गरम मसाला। सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। बहुत ही बेसिक से मसाले हम यहाँ पर यूज करेंगे, ज़्यादा अभी हम इसमें ताम झाम नहीं डालेंगे। बट इसमें सबसे जो मेन इंग्रेडिएंट है वो है यहाँ पर ये आ, खटाई, यानी कि कोई भी खटाई ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर ये आमचूर का पाउडर डाला है। अगर आपके पास आमचूर का पाउडर नहीं है तो आप इसमें डाल सकते हैं आधा नींबू का रस। जो भी आपके पास खटाई है वो आप इसमें डाल दीजिएगा। इससे बहुत ही अच्छा चटपटी और एकदम टेस्टी हमारी कचौड़ियाँ बनेंगी। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इससे ही इसमें एकदम मज़ेदार फीलिंग बनती है। सबसे लास्ट में हम थोड़ी सी फ्रेश धनिया की पत्तियाँ डाल के गैस को हम ऑफ़ कर देंगे और जो स्टफिंग है उसको थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। तो गैस को मैंने ऑफ़ कर दिया है और इसको इसी तरह से एक दो मिनट की चला के इसको हम अलग बर्तन में किसी में निकाल देंगे। अब हम क्या करेंगे, हम लेंगे यहाँ पर फिर से एक और पैन और इसमें मैं डाल रही हूँ एक कप पानी। आ, कोई भी कटोरी ग्लास वगैरह कुछ भी मेजरमेंट के लिए आप ले सकते हैं। तो एक डाला है मैंने और वन फोर चम्मच मैं यहाँ पर डाल रही हूँ अजवाइन, आधा चम्मच हम डालेंगे नमक। कोई भी कटोरी ग्लास ले लीजिए, उसी से पूरा मेजरमेंट आपको करना है। और एक चम्मच के करीब मैंने डाल दिया है ऑयल। ऑयल को भी अच्छे से मिक्स करके इसमें एक बढ़िया सा बॉयल आने देते हैं।
तो ये देखिए यहाँ पर इसमें हल्का सा बॉयल आ गया है। तो जिस कप से मैंने यहाँ पर पानी लिया था उसका आधा हम डालेंगे यहाँ पर सूजी। मेजरमेंट आप बिल्कुल बिल्कुल परफेक्ट रखना है, यानी कि अगर आप एक कटोरी सूजी ले रहे हैं तो आपको, सॉरी एक कटोरी पानी ले रहे हैं तो आधा कटोरी आपको सूजी डालनी है। यानी कुछ भी जिससे मेजरमेंट कर रहे हैं उसका आधा आपको सूजी डालना है। बहुत ही अच्छा एकदम मिक्स बैटर बनेगा आपका बिल्कुल डो फॉर्म में। तो इसी तरह से इसको चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ऑयल डालना बहुत ज़रूरी है जिससे कि ये चिपकता नहीं है और बहुत ही अच्छा डो जैसा आपका बन जाता है। तो यहाँ पर मुझे तीन मिनट इसको पकाते हुए ये देखिए बिल्कुल डो की तरह बन गया है। अभी हम इसको अलग प्लेट में निकाल देंगे। इसको बिल्कुल भी एकदम ठंडा नहीं करेंगे, हल्का गुनगुना कर लेंगे। जैसे ही हल्का गुनगुना हो जाएगा इस तरह से इसको एकदम मसल मसल के डो फॉर्म में ले आएंगे। तो एकदम मसल मसल के मैंने इसको चिकना डो बना लिया है। अब यहाँ पर जो स्टफिंग है वो भी अच्छे से ठंडी हो गई है। तो इसमें से हम क्या करेंगे, थोड़ा थोड़ा सा पोर्शन लेके इस तरह से बॉल्स जैसी बना लेते हैं। एक नींबू के आकार की बॉल्स बना लेंगे छोटी छोटी। तो इस तरह से हम सारी बॉल्स को बना के रख लेंगे। इससे क्या होता है कि नाश्ता बनाने में फिर आसानी हो जाती है, बार बार हाथ ख़राब नहीं होते हैं। अब हम क्या करेंगे, हाथों को साफ करके अच्छे से थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे हाथों में। और जो सूजी हमने इस तरह से डो को बना के रखा है अच्छे से, इसमें से थोड़ा थोड़ा सा पोर्शन लेके इस तरह से इसको कवर करके हम एक कचौड़ी की शेप देंगे। यहाँ पर इसको आप चाहें तो गोल बॉल्स बना सकते हैं, सिलेंडर आकार में भी इसको बना सकते हैं, बट मैं यहाँ पर इसको कचौड़ी शेप दे रही हूँ। तो इस तरह से अगर आपको कहीं से लगे कि स्टफिंग निकल रही है तो आप इसमें थोड़ा थोड़ा सा इस तरह से जो डो है वो लगा लगा के इसको इस तरह से एकदम चिकना बना सकते हैं। कहीं से भी फिलिंग निकलनी नहीं चाहिए, नहीं तो फ्राई करते टाइम में फिर आपको दिक्कत होगी। तो बिल्कुल इस तरह से एकदम कचौड़ी शेप में एकदम चिकना बनाना है। तो इसी तरह से हम सारी कचौड़ियों को बना लेंगे। बहुत ही आसान है। अभी आपको देखने में थोड़ा सा टफ लग रहा होगा, बट अब जब आप बनाएंगे ना तो बहुत ही आसानी से ये बन जाती हैं। तो इसी तरह से देखिए मैंने आपको आपको दो कचौड़ियाँ बना के दिखा दी हैं। तो इसी तरह से हम सारी कचौड़ियों को बना के तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए ये मैंने यहाँ पर सारी कचौड़ियों को बना लिया है। कहीं से भी बिल्कुल भी फिलिंग नहीं निकल रही है, बहुत ही चिकनी एकदम बन गई हैं। अब हम क्या करेंगे, हम चलेंगे गैस की तरफ। तो मैंने यहाँ पर गैस ऑन करके पहले से ही तेल को गर्म करने की रख दिया है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको एक बता दूं बात कि यहाँ पर क्या करना है, आपको ऑयल को एकदम धुआं निकलने तक गर्म करना है, क्योंकि ऑयल अगर ठंडा होगा, हल्का गर्म होगा तो डालते ही कचौड़ी आपकी फट सकती हैं। फिर आप लोग कमेंट करेंगे कि हमारी कचौड़ियाँ फट गई, तो वो उसका यही रीज़न है क्योंकि सूजी पहले से ही पकी हुई है, स्टफिंग भी पकी हुई है, तो ज़्यादा हमें इसको पकाने की ज़रूरत नहीं है। तो जैसे ही ऑयल एकदम हाई फ्लेम पर गर्म होगा उसके बाद बस हम इसको इस तरह से सेक लेंगे। इससे क्या होगा कि इसकी लेयर एकदम क्रिस्पी बन जाएगी और जो कचौड़ियाँ हैं वो फटेंगी भी ना। तो ऑयल का आपको प्रॉपर ध्यान रखना है, धुआं निकलने तक गर्म करना है, उसके बाद ही कचौड़ियों को डालेंगे तो बहुत ही क्रिस्पी एकदम खस्ता आपकी कचौड़ियाँ बनके तैयार होंगी। ये देखिए मुझे यहाँ पर सेक के सिर्फ तीन मिनट लगे हैं और तीन मिनट पे यहाँ पर ये एकदम गर्मा गर्म करारी करा करारी हमारी कचौड़ियाँ सेक के तैयार हो गई हैं। आपने कई तरह की कचौड़ियाँ खाई होंगी, बट इस तरह से आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप इनको हरी चटनी के साथ, टमाटो सॉस के साथ, किसी के साथ भी गर्मा गर्म सर्व कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगती हैं। मैं आपको इस तरह से तोड़ के भी दिखा देती हूँ। ये देखिए, वाह, अंदर से इसकी फिलिंग कितनी सुंदर आई है, देखने में भी काफ़ी अच्छी लगी है। तो फ्रेंड्स, ये recipe कैसी लगी है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, कौन सी recipe आपको सबसे ज़्यादा पसंद आ रही है। तो अब हम बनाएंगे यहाँ पर ये तीसरे तरह का नाश्ता। ये मैं यहाँ पर बिना तेल का नाश्ता बना के दिखाऊंगी, बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत टेस्टी बनता है। एक कढ़ाई और इसमें डालेंगे हम यहाँ पर दो कटोरी पानी। तो कोई भी कटोरी गिलास से आप मेजरमेंट कर लीजिएगा। दो कटोरी पानी डाल दिया, एक तिहाई चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे, आधा चम्मच डालेंगे नमक, नमक आपने टेस्ट अकॉर्डिंग डालिएगा, एक तिहाई चम्मच चाट मसाला। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और पानी में एक बढ़िया से बॉयल आने देते हैं। तो पानी में अच्छे से बॉयल आ गया है। तो जिस कटोरी से मैंने यहाँ पर दो कटोरी पानी डाला है उसी कटोरी से हम डालेंगे यहाँ पर एक कटोरी सूजी। मेजरमेंट का आपको बिल्कुल ध्यान रखना है कि जितना आप सूजी लेंगे उसका डबल पानी डालना है और अच्छे से इसको मिक्स करते हुए एकदम डो फॉर्म में बना लेंगे। अभी आपको ये थोड़ा सा पतला सा, थोड़ा सा लम्स जैसा लग रहा है, पर जैसे जैसे आप इसको मिक्स करेंगे ये बिल्कुल डो फॉर्म में हो जाएगा। आप इसकी बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिएगा, उसको एक प्लेट में अलग रख देंगे दस मिनट के लिए, उसके बाद हम उसको देखेंगे। तो तब तक हम क्या कर लेंगे, हम लेंगे यहाँ पर थोड़ी सी यहाँ पर पुदीने की पत्तियाँ, थोड़ी सी धनिए की पत्तियाँ, दो हरी मिर्च को मैंने इस तरह से रफली चॉप कर लिया है। इस तरह से सारी चीज़ों को मिक्स करके, यानी कि जार का ढक्कन बंद करके इसको थोड़ा सा दरदरा सा पेस्ट बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर ये सारी चीज़ों का एक दरदरा पेस्ट बना लिया है। हम लेंगे यहाँ पर गैस ऑन करके एक कढ़ाई और इसमें डालेंगे हम एक चम्मच ऑयल। ऑयल को अच्छे से गर्म कर लेते हैं। तो इसमें डालेंगे हम आधा चम्मच राई के दाने। इनको बढ़िया से मिक्स करेंगे। राई अच्छे से तड़कने लगी है तो साथ ही साथ एक बारीक कटा हुआ प्याज डाल देते हैं और प्याज को बढ़िया से हम इसमें मिक्स करते हुए थोड़ा सा प्याज को सौटे कर लेंगे। अब मैंने यहाँ पर ले लिया है थोड़ा सा अदरक और लहसुन, तीन से चार लहसुन की कलियाँ, एक छोटा अदरक का टुकड़ा जिसको मैंने ग्रेट कर लिया है। जिस तरह से हम फ्रेश डालते हैं ना तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो इस तरह से प्याज भी अच्छे सौटे हो गई है और जो अदरक लहसुन है उसका भी कच्चापन निकल गया है। अब मैंने यहाँ पर ले लिए हैं दो बड़े साइज़ के आलू। आलू को मैंने बॉयल करके इस तरह से मैश कर लिया है। बॉयल आलू हैं, अच्छे से इनको मिक्स कर देंगे। अब मैंने यहाँ पर जो धनिए, पुदीने और हरी मिर्च का पेस्ट बनाया है उसको भी डाल देते हैं। बहुत अच्छा टेस्ट आता है और बहुत ही अच्छी इससे स्टफिंग बन के तैयार होती है। इससे आप इस तरह की कचौड़ियाँ, पराठे भी आलू के बना सकते हैं, कोई भी सैंडविच बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी इस तरह से स्टफिंग बनती है। इसमें डालेंगे आधा चम्मच नमक और एक तिहाई चम्मच हम डालेंगे इसमें गरम मसाला। बहुत अच्छा टेस्ट आएगा इसमें। और इसमें थोड़ा सा अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे और ये हमारी एकदम बढ़िया सी इस तरह से स्टफिंग बन जाएगी। तो इसको इसी तरह से थोड़ा सा चलाते हुए मिक्स कर लेंगे जिससे कि सारी चीज़ें अच्छे से पक जाएंगी। गैस फ्लेम को आपको मीडियम रखना है। तो मैंने यहाँ पर गैस को ऑफ कर दिया है। ये काफ़ी अच्छे से पक चुकी है, इसको ठंडा कर लेंगे। अभी हम क्या करेंगे, इसको हम साइड से रख देते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर जो सूजी है वो हल्की सी ठंडी हो गई है, यानी कि पूरी तरह से इसको ठंडा नहीं करना है। जैसे ही हल्की गुनगुनी हो, यानी कि जैसे हम इसको इस तरह से आ, इस डो डो को इस तरह से नीड करेंगे ना तो ये हल्का हल्का सा हाथों में लगनी चाहिए, यानी कि हल्की हल्की सी गर्म। तो ऑयल लगा के इस तरह से इसको एकदम सॉफ्ट चिकना बना लेना है।
ये आपको बिल्कुल भी लम्स फ्री एकदम बढ़िया सी ये डो बन जाएगा। यहाँ पर ये सॉफ्ट डो बना लेंगे। तो इस तरह से दोनों चीज़ें तैयार हैं, स्टफिंग भी बन गई है और यहाँ पर हमारा डो भी बन गया है बहुत बढ़िया से। अब इसमें से हम ये पूड़ी के आकार की ये लोई ले लेंगे, थोड़ा सा डो ले लेंगे और इसमें से हम थोड़ा थोड़ा सा स्टफिंग डालेंगे। स्टफिंग आप अपने अकॉर्डिंग थोड़ा कम ज़्यादा डाल सकते हैं और बढ़िया से इसको हम इस तरह से फिल कर देते हैं। कहीं से भी स्टफिंग इसमें बाहर नहीं निकलनी चाहिए, नहीं तो बाद बाद में आपको स्टीम करने में थोड़ी दिक्कत होगी। तो इस तरह से हम इसको भी कचौड़ी शेप में बना लेंगे। मैं यहाँ पर इसको भी कचौड़ी शेप में बना रही हूँ, आप इसको बॉल्स आकार में, सिलेंडर आकार में भी बना सकते हैं। तो कुछ कचौड़ियों को मैंने इस तरह से बना लिया है। हम लेंगे यहाँ पर एक इस तरह की ये स्टीमर, स्टीमर लेंगे, इसमें अच्छे से ऑयल लगा लेते हैं, बढ़िया से चिकना कर लेंगे, जिससे कि जो हमारी कचौड़ी है वो चिपकेंगी नहीं। तो इस तरह से देखिए मैंने इनको फैला दिया है, रख दिया है इनमें। अब मैंने यहाँ पर गैस ऑन करके पहले से एक कढ़ाई में एक गिलास पानी को बॉईल करने की रख दिया है। पानी में अच्छे से बॉईल आ गया है। अभी हम इसको इस तरह से कवर कर देते हैं। कवर आपको ऐसे करना है कि इसमें प्रॉपर स्टीम लगनी चाहिए, जब ही हमारी ये जो कचौड़ी है वो स्टीम होंगी। तो मैंने यहाँ पर इनको स्टीम कर लिया है दस मिनट के लिए। घड़ी से मिला के आपको दस मिनट के लिए बॉईल करना है। जैसे ये स्टीम हो जाएंगी तो आपको लगेगा कि ऊपर से साइन आ गई है। तो आप चाहें तो इस तरह से भी इन कचौड़ियों को खा सकते हैं, तब भी ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेंगी। और जो लोग हेल्थ कॉन्शियस है, यानी कि ऑयल बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं, वो ये स्टेप स्किप कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा ऑयल ले लिया, एक चम्मच के करीब, एक तिहाई चम्मच राई और एक तिहाई चम्मच मैंने यहाँ पर डाल दिया है कुटी हुई लाल मिर्च, और एक चम्मच भर के हम डालेंगे यहाँ पर ये नारियल का बुरादा, यानी कि कोकोनट का पाउडर। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है और देखने में भी हमारी कचौड़ियाँ बहुत अच्छी लगेंगी। इस तरह से हम इसमें क्या करेंगे, इनको हम फ्राई कर लेंगे। जो लोग ऑयल बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं, मैंने आपको पहले ही बताया है कि ये स्टेप आप स्किप कर दीजिएगा। हाँ, बिना फ्राई करे भी आप इनको खा सकते हैं, तब ये बहुत टेस्टी बनती हैं। तो इसी तरह से हम हाँ, सारी कचौड़ियों को इस तरह से फ्राई कर लेंगे। बहुत ही मज़ेदार सा ये हमारा गर्मा गर्म नाश्ता सिक गया है। यकीन मानिए फ्रेंड्स, आप इसको टमाटो सॉस, हरी चटनी किसी के साथ भी खा सकते हैं, बहुत टेस्टी बनेगा। अब हम बनाएंगे चौथा सबसे लास्ट का नाश्ता, बहुत ही टेस्टी लगता है, ये भी बहुत जल्दी से बन जाता है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, गैस ऑन करके एक पैन रखेंगे और इसमें मैं डाल रही हूँ यहाँ पर ये डेढ़ कटोरी छोटी पानी। मैंने कटोरी के हिसाब से ले रही हूँ, आप कप गिलास किसी से भी ले सकते हैं। एक तिहाई चम्मच नमक डालेंगे अच्छे से इसमें, और जितना मैंने यहाँ पर पानी लिया है यानी कि डेढ़ कप लिया है, तो इसमें हम एक कप सूजी डालेंगे। यानी कि जितना सूजी लेंगे उसका डेढ़ गुना हमें पानी डालना है। इसका ध्यान रखिएगा, अगर आप आ, कप से मेजरमेंट कर रहे हैं तो एक कप सूजी लेंगे तो डेढ़ कप आपको पानी डालना पड़ेगा। अच्छे से इसको मिक्स करके इसको एकदम डो फॉर्म में बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से मैंने इसको एकदम डो फॉर्म में बना लिया है और ये हमारी एकदम सूजी बन गई है। अब मैंने यहाँ पर ले लिए हैं तीन मीडियम साइज़ के आलू। आलूओं को बॉईल करके मैश कर लिया है। एक बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे, एक बारीक कटी हम डालेंगे इसमें हरी मिर्च, थोड़ी सी फ्रेश धनिया की पत्तियाँ डालेंगे, बहुत टेस्ट आता है धनिया की पत्तियों से। एक तिहाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर डालेंगे एक तिहाई चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे। एक तिहाई चम्मच हम डालेंगे नमक। नमक हमने पहले सूजी में भी डाला है, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है, ज़्यादा नमक मत डाल दीजिएगा। एक तिहाई चम्मच हम डालेंगे इसमें ये आमचूर का पाउडर, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। अब मैंने क्या किया, यहाँ पर ले ली थी थोड़ी सी कच्ची मूंगफली, उनको तवे पर थोड़ा सा रोस्ट कर लिया है। रोस्ट करके छिलका निकाल के इस तरह से दरदरा सा कूट लिया है। बहुत अच्छा टेस्ट आएगा जब इस तरह से जब हम इसको नाश्ते को खाएंगे ना, तो जब मूंगफली के दाने हमारे मुंह में आएंगे ना, तो बहुत ही एकदम टेस्टी हमारा नाश्ता लगेगा। तो इस तरह से सारी चीज़ों को मिक्स करके एकदम डो फॉर्म में बना लिया है। ये सबसे easy nashta है, आप इस नाश्ते को कभी भी बना सकते हैं। अगर आप इस नाश्ते को सुबह लंच के लिए बच्चों के टिफ़िन में रखना चाहते हैं तो आप सारी तैयारी रात को ही करके रख दीजिए और इस तरह से बॉल्स बना बना के आप फ्रीजर में स्टोर कर दीजिए। तो बहुत ही आप जल्दी से सुबह इसको फ्राई कर सकते हैं, डीप फ्राई कर सकते हैं और जल्दी से आपका नाश्ता भी फटाफट से तैयार हो जाएगा, तो आपका काम आसानी हो जाएगा। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर इसको बॉल्स आकार में बना रही हूँ, आप कोई भी शेप दे सकते हैं, टिक्की टाइप में, सिलेंडर आकार में। तो इसी तरह से हम सारी बॉल्स को बना लेंगे। मैं यहाँ पर छोटी छोटी बॉल्स बनाई हैं, बॉल्स का आकार आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं, छोटा या बड़ा। अब हम चलते हैं गैस की तरफ, इनको फ्राई करेंगे। तो मैंने यहाँ पर गैस ऑन करके कढ़ाई में ऑयल को गर्म करने की रख दिया है। ऑयल को एकदम अच्छे से धुआं निकलने तक गर्म करना है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें हम चार से पाँच बॉल्स सॉरी डाल देंगे एक साथ। तो जैसे ही ये अच्छे से सिकेंगे नीचे से, उसके बाद ही पलट देंगे, कच्चा बिल्कुल भी नहीं बढ़ना है क्योंकि बॉल्स को टूटने का डर रहता है। तो इसी तरह से इनको पलटते पलटते हुए हम एकदम गोल्डन क्रिस्पी होने तक सेक लेंगे। ये देखिए थोड़ी थोड़ी सी गोल्डन होती जा रही हैं, तो मैंने यहाँ पर इनको सेक लिया है। लेकिन इनको सेकने में मुझे यहाँ पर चार से पाँच मिनट का टाइम लगा है। बहुत ही बढ़िया एकदम करारी करारी हमारी बॉल सेक गई हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर ये चार तरह के आपको नाश्ते बना के दिखाए हैं। आपको कौन सा नाश्ता सबसे ज़्यादा पसंद आया है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपको मेरी recipe पसंद आई है तो मेरी recipe को लाइक, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें। फिर मिलेंगे ऐसी नई नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।